हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका Vidyarthi coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा दूसरा वीडियो है जो सामाजिक विज्ञान क्लास टेन है हमारा, इतिहास चैप्टर थ्री, जिसका नाम है हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन। इसका पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो पहले से आपको दिया जा चुका है। ये हमारा दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा, हिंद चीन के दक्षिण में क्या है? हिंद चीन के दक्षिण में क्या है? पहला ऑप्शन है लाल सागर, दूसरा ऑप्शन है चीन सागर, तीसरा ऑप्शन है काला सागर और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हिंद चीन के दक्षिणी दक्षिण में क्या है? तो याद रखेंगे चीन सागर। हिंद चीन के दक्षिण में चीन सागर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शताब्दी में कंबुज का पतन हो गया था? कंबुज का पतन किस शताब्दी में हुआ था? पहला ऑप्शन है पंद्रहवीं शताब्दी, दूसरा ऑप्शन है सोलहवीं शताब्दी, तीसरा ऑप्शन है सत्रहवीं शताब्दी और चौथा ऑप्शन है अठारहवीं शताब्दी। तो बताना है कि किस शताब्दी में कंबोज का पतन हो गया था। तो इसका आंसर याद रखेंगे सोलहवीं शताब्दी। सोलहवीं शताब्दी में कंबोज का पतन हो गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, 1931 ईस्वी तक वियतनाम विश्व का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया था। किस चीज का? 1931 ईस्वी तक वियतनाम किस चीज का विश्व में तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया था? पहला ऑप्शन है रबड़ का, दूसरा ऑप्शन है चावल का, तीसरा ऑप्शन है गेहूं का और चौथा ऑप्शन है मक्का का। तो याद रखेंगे चावल का। वियतनाम चावल का सबसे बड़ा सबसे बड़ा तीसरे नंबर पर निर्यातक बन गया था 1931 ईस्वी तक। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, वियतनामी राष्ट्रवादी दल का गठन कब हुआ था? वियतनामी राष्ट्रवादी दल का गठन कब हुआ था? ऑप्शन है 1910, दूसरा ऑप्शन है 1914, तीसरा ऑप्शन है 1922 और चौथा ऑप्शन है 1926। तो बताना है कि वियतनामी राष्ट्रवादी दल का गठन कब हुआ था। तो याद रखेंगे 1914 ईस्वी को। 1914 को वियतनामी राष्ट्रवादी दल का गठन हो गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास, वियतनाम में राष्ट्रवादियों ने किस वर्ष वियतनाम की स्वतंत्रता की घोषणा की थी? किस वर्ष उन्होंने कहा था कि वियतनाम एक स्वतंत्र राष्ट्र है? पहला ऑप्शन है 2 सितंबर 1945, दूसरा ऑप्शन है 10 दिसंबर 1947, तीसरा ऑप्शन है 16 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो कब वियतनाम स्वतंत्र हुआ था? इसका आंसर आप लोग याद रखेंगे 2 सितंबर 1945। 2 सितंबर 1945 को वहां के राष्ट्रवादियों ने वियतनाम को एक स्वतंत्र राष्ट्र की घोषणा की थी।
अगला क्वेश्चन हमारे पास, एजेंट ऑरेंज क्या है? एजेंट ऑरेंज क्या है? ऑप्शन देख के बताइएगा। पहला है आपका युद्धक विमान, दूसरा ऑप्शन है रासायनिक हथियार, तीसरा ऑप्शन है एक मिसाइल और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो एजेंट ऑरेंज क्या है? तो याद रखें एक तरह का एक रासायनिक हथियार है, इसका भी उस युद्ध में यूज हुआ था एजेंट ऑरेंज का। तो याद रखेंगे रासायनिक हथियार, एजेंट ऑरेंज एक प्रकार का रासायनिक हथियार है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, माइली गांव निम्नलिखित में से कहाँ स्थित था? एक माइली गांव की घटना आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या घटना थी बताना है कि माइली गांव निम्नलिखित में से कहाँ स्थित था? उत्तरी वियतनाम, दक्षिणी वियतनाम या फिर कंबोडिया या लाओस। तो बताना है कि माइली गांव कहाँ स्थित था? तो याद रखेंगे दक्षिणी वियतनाम में। दक्षिणी वियतनाम में एक माइली गांव था जहाँ पे एक घटना हुआ था, जिसका आपको जिक्र अगले वीडियो में मिलेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास, किस समझौते के बाद वियतनाम दो भागों में विभक्त हो गया था? उस समझौते का नाम बताना है जिसके बाद वियतनाम दो भागों में बट गया था, उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम के में। पहला ऑप्शन है जेनेवा समझौता, दूसरा है पेरिस समझौता, तीसरा है लंदन समझौता और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो किस समझौते के बाद वियतनाम दो भागों में विभक्त हो गया था? तो याद रखेंगे जेनेवा समझौता। जेनेवा समझौता के बाद वियतनाम दो भागों में विभक्त हो गया था। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, हनोई समझौता किनके बीच में हुआ था? इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम लोग देखे थे कि हनोई समझौता के बारे में। पहला ऑप्शन है हमारे पास फ्रांस एवं वियतनाम, दूसरा ऑप्शन है रूस एवं कंबोडिया, तीसरा ऑप्शन है चीन एवं लाओस और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ किनके बीच में हनोई समझौता हुआ था? तो याद रखेंगे फ्रांस एवं वियतनाम में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रांस एवं वियतनाम। अगला क्वेश्चन हमारे पास, हनोई समझौता किस वर्ष हुआ? ये जो समझौता हुआ था हनोई समझौता किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन हमारे पास मार्च 1946, दूसरा ऑप्शन है फरवरी 1948, तीसरा है जून उन्नीस सौ उनचास और चौथा ऑप्शन है अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। तो अभी हम लोग पढ़े हैं कि जो हनोई समझौता हुआ था वो मार्च 1946 को हुआ था फ्रांस और वियतनाम के बीच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मार्च 1946। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आए हैं तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।